हेलो पढ़ाई करने वाले मित्रों, मैं डॉक्टर भारती परमार अपने learning platform visual art and GK tutorial पर आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज का वीडियो है ज्योत्सना भट्ट जी के ऊपर। ये भारत की बहुत ही प्रसिद्ध सेरेमिक आर्टिस्ट रही हैं, पॉटर रही हैं और पिछले ही वर्ष इनका देहांत हो गया है। तो इस लिहाज से आने वाले एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इनका जो जीवन परिचय है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें काफ़ी प्रश्न आने की संभावना है, इसलिए इस वीडियो को आप ज़रूर पूरा देखें। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो आइए समझते हैं और देखते हैं ज्योत्सना भट्ट जी के कुछ कामों को, उनके जीवन परिचय को। भारत की प्रसिद्ध जानी मानी सिरेमिक और पॉटर ज्योत्सना भट्ट जी का जन्म हुआ 6 मार्च 1940 मांडवी, कच्छ जिला गुजरात में और उनकी मृत्यु हुई है हाल ही में 11 जुलाई 2020 बड़ौदा गुजरात में। ज्योत्सना जी के पति हैं ज्योति भट्ट जी, जो कि प्रसिद्ध भारत के प्रिंट मेकर, फोटोग्राफर और चित्रकार हैं। ज्योत्सना भट्ट जी का जो शिक्षा हुई वो उन्होंने शुरू में की एक वर्ष के लिए J J school of art Mumbai से। उसके बाद 1958 में शंखो चौधरी के निर्देशन में बड़ोदरा के महाराजा सयाजी राव विश्वविद्यालय में मूर्तिकला का उन्होंने अध्ययन किया। 1960 के मध्य के दशक में संयुक्त राज्य अमेरिका के ब्रुकलिन म्यूजियम आर्ट स्कूल में जॉलिन हाफ स्टैंड के सानिध्य में उन्होंने सिरेमिक का अध्ययन किया। और भारत लौटने के बाद के जी सुब्रमण्यम जी, बी के बरुआ तथा पारंपरिक कुम्हार पूना काका के सानिध्य में मिट्टी के काम सीखने का उनको मौका मिला। कहा जाता है कि ज्योत्सना भट्टी जी के काम को करते हुए देखना भी एक अनुभव होता था। वो मिट्टी तैयार करती थी, उसे चौक पर छोटे-छोटे आकार गढ़ने, मसलन कटोरा बनाने, उसे सुखाने, उसे वांछित रंग रूप देने और भट्टी में पकाने तक की पूरी प्रक्रिया उनके लिए एक बेहद गंभीर और जिम्मेदारी भरा काम होती थी। पूरी प्रक्रिया के दौरान वे मिट्टी को और उसमें निर्मित कृति को शिशु की भांति अत्यंत लाघव से बरतती जाती थी, जैसे कोई माँ झूले में इत्मीनान से छोटे बच्चे को बार-बार टोह देती है कि कहीं उठ तो नहीं गया। वैसे ही ज्योत्सना भट्ट जी भी अपनी कृतियों के इर्द गिर्द जाती, उसे सहलाती, सहजती और परिष्कृत करती देखी जा सकती थी। उन्होंने अपनी कृतियों में जो अपनत्व का गहरा रिश्ता दिखाया वह सभी कामों में प्रतिबिंब होता है। यही कारण है कि उनके कामों में एक खास किस्मी किस्म की क्षणभंगुरता, एक अबोध नाजुकपन भी है।
सिरेमिक की एक अन्य वरिष्ठ कलाकार श्रीमती ईरा चौधरी ने ज्योत्सना भट्ट जी के बारे में कहा है कि भड़कीले की नितांत अभाव और कम से कम में अभिव्यक्ति ज्योत्सना के काम की एक विशेषता है, जो उनके व्यक्तित्व में भी मेल खाती है। अब उनकी कला यात्रा को देखा जाए तो 1972 में ज्योत्सना भट्ट जी ने ललित कला संकाय महाराजा सयाजीराव विश्वविद्यालय बड़ोदरा के मूर्तिकला के सेरेमिक विभाग में बतौर प्रोफेसर नियुक्त हुई। यहाँ उन्होंने लंबे समय तक अध्यापन का काम किया और 2002 में सेरेमिक विभाग के प्रमुख के पद से सेवानिवृत्त हुई। उनकी कार्यशैली को देखा जाए तो वो अपने कामों में बिल्लियाँ, पक्षियों, कमल की कलियों, खिलौनों इत्यादि को देश विदेश की कई गैलरियों में प्रदर्शित कर चुकी थी। उनके सेरेमिक शिल्पों के नवीनतम संग्रह को 25 नवंबर 2017 को कोलकाता की गैलरी 88 में प्रदर्शित किया गया था। अब आइए हम ज्योत्सना भट्ट जी के कुछ कामों पर नज़र डालते हैं। ज्योत्सना भट्ट जी के कामों को अगर देखा जाए तो वो बहुत ही संभव है कि उन्होंने मिट्टी की ताजगी को अक्षुण्ण रख पाने का जादुई नुस्खा कुम्हारों से सीखा होगा, क्योंकि मिट्टी ऐसा लोचदार माध्यम है कि जिसमें कुछ जोड़ो तो उस जोड़ को पूरी तरह से मिटाया जा सकता है। मसलन किसी जानवर के हाथ, पैर, आँख, उसके शरीर पर ऐसे जोड़े जा सकते हैं कि जोड़ का पता ना चलता हो, यानी जोड़ की लकीर को मिटाया जा सकता है। ज्योत्सना भट्ट के कामों को देखने से वे इन जोड़ों की रेखाओं को बहुधा छेड़ना पसंद नहीं करती थी। वे उन अलग-अलग अंगों की बनक को स्पष्ट करती रेखाओं को यथावत या उभार कर दिखाना पसंद करती थी। उनके ये कामों को देखा जाए तो ये केटली है जिसमें उन्होंने बहुत सारा रंग तो यूज़ नहीं किया है, लेकिन जितने कम रंगों में उसको इतना सुंदर डिज़ाइन दिया है। अगला ये काम देखें उनका तो इस काम में उन्होंने गोल्डन, ब्राउन, लाइट ब्लू इस तरह के रंगों से बहुत सुंदर सजावट की है। एक ये अन्य काम है ज्योत्सना भट्ट जी के काम जो बच्चे खिलौने वाले होते थे उस तरह के काफ़ी काम उन्होंने बनाए हैं। ये आराम करती हुई बिल्ली, उनके कामों को देखकर एक अजीब सा सुकून और आराम महसूस होता है। एक ये अन्य काम उनका जो वाइट कलर की बहुत सुंदर सी उन्होंने बिल्ली बनाई है। एक ये उनका काम है मुर्गा बनाया है। ये जो प्लेट बनाई है उन्होंने सेरेमिक की, उसमें कुछ कलर्स यूज़ किए हैं और एक मुर्गे की आकृति बनाई है। ये दो उल्लू बनाए हैं उन्होंने, उल्लुओं का जोड़ा जो बहुत ही सुंदर येलो, गोल्डन, ब्लू इस तरह के रंग उन्होंने इसमें यूज़ किए हैं। ये ज्योत्सना भट्ट जी अपना सेरेमिक का काम करते हुए।
ज्योत्सना भट्ट जी अपने पति कलाकार ज्योति भट्ट जी के साथ इस तस्वीर में। कहा जाता है कि हर माध्यम की अपनी सीमाएं और दायरे होते हैं। एक कलाकार अपने काम के द्वारा इन रेखाओं से, सीमाओं से बंधे होने के बावजूद भी उनका अतिक्रमण करता है। वह इन सीमाओं का विस्तार भी करता है। ज्योत्सना भट्ट के बाद अब उनके शिष्यों की टोली मिट्टी के इस प्राचीनतम माध्यम को कितनी और ऊंचाइयों तक ले जाएगी, इसकी सीमा अभी तय नहीं हुई है। तो ये ज्योत्सना भट्ट जी का एक छोटा सा परिचय था, जो कि आने वाले एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि अभी 2020 में ही उनका देहांत हुआ है और इस तरह से ये काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा और आपके लिए यूज़फुल भी रहेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल से जुड़े रहें। जय हिंद।